कल के लेक्चर्स में आपको क्या पढ़ाया था देख लेते हैं। डेस्कटॉप पे आते हैं, Python programming, hmm, demo forty open करते हैं भाई। Demo forty range data type हम लोगों ने देखा था, है ना, रेंज डेटा टाइप। और नोट्स को मैं ओपन कर लूं, मैं नोट्स को ओपन कर लूं। हम्म, हाँ, तो इसमें लूप में आपने देखा था फॉर लूप, लास्ट लेक्चर में आपने फॉर लूप देखा था, एंड और सेप में यानी कि सेपरेट में डिफरेंस क्या था ये देखा था आपने। और फॉर, फॉर लूप आपने स्ट्रिंग पे देखा था। उसके बाद range data type, range data type में आपने क्या देखा था कि रेंज क्या करता है, सीक्वेंस ऑफ नंबर जनरेट करने के लिए आप रेंज डेटा टाइप का यूज करते हो। Sequence of, sequence of number generate करने के लिए रेंज डेटा टाइप का आप यूज करते हो, ओके ना, ठीक है। सीक्वेंस ऑफ नंबर जनरेट करने के लिए रेंज डेटा टाइप का यूज करते हो। मैंने यहाँ पे लिखा, देखना, मैंने बताया था कि रेंज ऑफ एन ये क्या करेगा, जीरो से लेके एन माइनस वन तक सीक्वेंस ऑफ नंबर जनरेट करेगा। इसका एग्जांपल आपने देखा था, यानी कि रेंज ऑफ फाइव किया तो जीरो से लेके फोर तक यानी कि एन माइनस वन तक सीक्वेंस ऑफ नंबर जनरेट करेगा। आपने देखा था एम एन, तो स्टार्टिंग फ्रॉम यानी कि कहां से कहां तक सीक्वेंस ऑफ नंबर जनरेट करेगा भाई, एम से लेके एन माइनस वन, ये आपने देखा था। एक स्टेप आपने ये देखा था, ठीक है ना। जैसे आपने टेन और फिफ्टीन किया तो टेन से लेके फिफ्टीन यानी कि फिफ्टीन माइनस वन फोर्टीन तक सीक्वेंस ऑफ नंबर जनरेट किया था। इसका एग्जाम्पल भी आपने देखा था, शायद एग्जाम्पल देखा था ना कि नहीं देखा था। ओपन कर लेते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं। चलो, हमने यहाँ पे लिखा, सॉरी, हमने लिखा Python में हमने एक रेंज डेटा टाइप बनाया, फॉर लूप यूज किया, for x in collection, collection हमने कर लिया रेंज ऑफ, रेंज ऑफ हमने कर दिया twenty, twenty comma twenty comma thirty.
ठीक है? रेंज ज़रूरी है क्या कि रेंज यहाँ पे आपको यूज़ करना, आप अलग से डिफाइन करके वेरिएबल भी यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मुझे क्या यहाँ पे इंडेंट देना पड़ेगा ब्लॉक बनाने के लिए? हाँ अब ये बताओ कि ये क्या करेगा? ये आपको पता है कि एन से लेके यानी कि ट्वेंटी से लेके एम माइनस वन यानी कि इस, यानी कि थर्टी यानी कि थर्टी माइनस वन क्या करेगा, कहाँ से कहाँ तक? यानी कि twenty one comma twenty two comma sorry twenty से स्टार्ट करेगा twenty comma twenty one comma twenty two comma twenty three comma ऐसे dot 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 twenty nine तक का सीक्वेंस ऑफ़ नंबर जनरेट करेगा। ये भी एक कलेक्शन है। मैंने फॉर लूप आपको बताया था, फॉर लूप आपको बताया था, फॉर लूप बताया था तो क्या बताया था, किसी कलेक्शन के, किसी कलेक्शन के हर एक आइटम के लिए आप, यानी कि एवरी एलिमेंट के लिए आप क्या चाहते हो, स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करना चाहते हो तो आप यूज़ करोगे, आप यूज़ करोगे फॉर लूप। देखो मैंने इसको कमेंट किया है, मैंने यहाँ पे लिख दिया प्रिंट ऑफ़, प्रिंट ऑफ़ क्या करना है, अभी मैं बात करूँ, मैं बात करूँ तो अगर मैंने ओके ओके लिख दिया, मैंने लिख दिया ओके, तो ये ओके कितने बार प्रिंट होगा? मैंने ओके लिख दिया Python प्रोग्रामिंग डेस्कटॉप पे, Python Python प्रोग्रामिंग मैंने लिखा, एक मिनट एक मिनट, डेमो मैं चेक कर लूँ, डेमो फोर्टी हमने कर लिया, demo forty one dot P Y. देखो आप बताओ कि ये आउटपुट कितने बार प्रिंट होगा, नाइन टाइम या टेन टाइम? नाइन टाइम या टेन टाइम? नाइन टाइम या टेन टाइम, यानी कि देखो कहाँ से कहाँ तक, ट्वेंटी से ही स्टार्ट करेगा, ट्वेंटी के लिए भी एग्जीक्यूट होगा तो टेन टाइम, यानी कि यानी कि यहाँ से नहीं, ट्वेंटी नहीं, ट्वेंटी से स्टार्ट करेगा तो नाइन टाइम। देखो मैंने यहाँ पे क्या किया, ओके ओके प्रिंट किया, और यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कॉलन, कॉलन यूज़ करना पड़ेगा, कॉलन यूज़ कर लिया देखो, और रन कराया, हमने लिखा Python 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 कर लिया demo forty, demo forty one dot P Y. ठीक है, क्या हुआ, फोर और ये सिक्स, यानी कि इससे स्टार्ट किया, इससे स्टार्ट किया, किससे स्टार्ट किया, किससे स्टार्ट किया, ट्वेंटी से, और आपका ट्वेंटी नाइन तक प्रिंट, ट्वेंटी नाइन तक प्रिंट होगा। लेकिन ये आपने एक्स को प्रिंट कराया क्या, ये स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट कितने बार एग्जीक्यूट होगा इस कलेक्शन के हर एलिमेंट के लिए। मैं, मैंने कल बताया था आपको कि अगर उस कलेक्शन में से एक एक एलिमेंट किसमें आएगा, एक्स में आएगा, यानी कि इस कलेक्शन में से एक एक आइटम एक्स में आएगा, इसको प्रिंट करना है, इसको प्रिंट कर सकते हो, एंडिंग चेंज करना है तो एंड कर सकते हैं, एंडिंग चेंज करना है एंड कर सकते हैं। मैंने एंड कर लिया स्ट्रेट लाइन से।
मैंने एंड कर लिया स्ट्रेट लाइन से, मैंने लिखा Python Python demo forty one dot P Y देखो क्या आया, ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी नाइन तक आपने देखा, ठीक। अब तीसरा फॉर्म देखते हैं इसका, इसका तीसरा फॉर्म क्या देखते हैं, इसका तीसरा फॉर्म देखते हैं भाई, इसका तीसरा फॉर्म देखते हैं। चलो अभी इंक्रीमेंट आप बताओ कि इंक्रीमेंट कितने से हो रहा है, यानी कि टेन के बाद क्या आया इलेवन, इलेवन के बाद क्या ट्वेल्व, ट्वेल्व के बाद आया थर्टीन, थर्टीन के बाद फोर्टीन, फोर्टीन ऐसे। इसमें देखो तो क्या हो रहा है कि इंक्रीमेंट वन से हो रहा है, लेकिन आपको इंक्रीमेंट दो से करना है, तीन से करना है, पांच से करना है, दस से करना है, यानी कि हमने स्टार्ट करना है किससे, हमें स्टार्ट करना है किससे भाई, हमें स्टार्ट करना है, हमें स्टार्ट करना है टेन से, हमें स्टार्ट करना है टेन से और इंक्रीमेंट एक से नहीं करना है, फाइव से करना है, तो क्या करोगे, इंक्रीमेंट एक से नहीं करना है, फाइव से करना है, तो उसके लिए फॉर्म दूसरा है। मैंने लिखा फॉर्म थ्री, फॉर्म हमने लिख दिया form, form three, form three में क्या होगा, फॉर्म थ्री में अगर मैंने लिखा रेंज ऑफ, रेंज ऑफ हमने कर दिया A comma B comma C, ठीक है। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि it generate, it generates number या sequence of number from A to B minus one, है ना, यानी कि ये एम एन जैसे था, एन एम था, तो ए से स्टार्ट करेगा, यानी कि ए से स्टार्ट करेगा और बी माइनस वन तक करेगा, इंक्रीमेंटेड बाय क्या, इंक्रीमेंटेड बाय सी। सी कहने का मतलब ये है कि it generate sequence of number from A, है ना, from A to B minus one, A to B minus one incremented by, incremented by C. कहने का मतलब यह है कि example की मैं बात करूं, example की मैं बात करूं, example की मैं बात करूं तो मैंने यहां पे लिख दिया रेंज, मान लो मुझे जीरो से स्टार्ट करना है, मैंने कर लिया ट्वेंटी, मैंने कर लिया ट्वेंटी और इंक्रीमेंटेड बाई कर लिया टू। बताओगे आप, बताओगे इसका रिजल्ट क्या आएगा। मैंने यहाँ पे कर दिया, मैंने यहाँ पे कर दिया, मैंने यहाँ पे कर दिया, चलो टेन, इसका रिजल्ट आप बताओ कि क्या होगा, इसका रिजल्ट क्या होगा, इसका रिजल्ट क्या होगा, क्या आएगा बताओ, बताइए भाई। मैंने example लिखवाया है, आप बताओ रिजल्ट क्या आएगा।
बताओ। इंक्रीमेंटेड बाई वन था तो किससे स्टार्ट करेगा? स्टार्ट करेगा ज़ीरो से, और कितने से इंक्रीमेंट करेगा? लेकिन इसमें रेंज कहाँ से कहाँ तक बनेगा? ज़ीरो से लेके नाइन तक, और ज़ीरो से लेके नाइन तक के बीच में दो से इंक्रीमेंटेड वैल्यू हम प्रिंट कर देंगे, यानी कि zero comma two comma two के बाद क्या? वन से इंक्रीमेंट नहीं, टू से, फिर उसके बाद सिक्स, उसके बाद एट। क्या टेन भी प्रिंट करेगा क्या? बताओ, टेन प्रिंट करेगा कि नहीं करेगा? यहाँ पे बताओ कि टेन प्रिंट करेगा कि नहीं करेगा? आप इस पे रिप्लाई करो भाई, टेन प्रिंट करेगा या नहीं? टेन प्रिंट करेगा या नहीं? पोल का रिप्लाई करो, यस और नो, यस और नो, बताओ। इस पोल पे रिप्लाई करो आप, बताओ। हाँ देखो 89% स्टूडेंट कह रहे हैं, 89% स्टूडेंट, 9 स्टूडेंट ने वोट किया है, 88% स्टूडेंट कह रहे हैं कि नहीं, टेन नहीं प्रिंट करेगा। हमने अभी डेफिनेशन जो लिखवाया उसके हिसाब से समझ के बताओ आप, जो डेफिनेशन अभी मैंने लिखवाया उसके हिसाब से आपको समझ के बताना है भाई, ठीक है ना? बोलो। अभी 19 लोगों ने वोट किया है, सभी स्टूडेंट वोट करो। हम्म 90% स्टूडेंट कह रहे हैं, ठीक है, बढ़िया, वेरी गुड। देखो होगा क्या, मैंने क्या बताया, मैंने आपको डेफिनेशन लिखवाया ये कि it generate sequence of number from A, A की वैल्यू क्या है? जीरो, जीरो से स्टार्ट करेगा, है ना। To from A to B minus one, B की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू क्या है, यानी कि टेन है, टेन माइनस वन नाइन, यानी कि सीक्वेंस ऑफ नंबर कहां से कहां तक हो जाएगा, जीरो से लेके नाइन तक, और उसमें हमें इंक्रीमेंट करना है टू से, यानी कि जीरो टू, लेकिन रेंज में नाइन, जीरो से लेके नाइन के रेंज में एट ही तक तो आएगा, या तो टेन, तो टेन उसके रेंज में है ही नहीं, तो क्या होगा, ये आपका आउटपुट टेन नहीं आएगा भाई। हमने प्रिंट किया, चलो इसके एलिमेंट को प्रिंट करना है तो क्या यूज करोगे, इसके एलिमेंट को प्रिंट करना है क्या यूज करोगे, मैंने यहाँ पे कॉपी किया, मैंने यहाँ पे कॉपी किया, नेक्स्ट पेज पे आते हैं, मैंने चलो यहाँ पे क्या जरूरी है, अलग से भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, और उसको असाइन कर सकते हो। हमने रेंज ऑफ कर लिया ट्वेंटी, हमने ट्वेंटी कर लिया, हमने फोर्टी कर लिया, हमने फोर्टी लिख दिया, और इसको क्या करना है, फॉर लूप में एक्सेस करना है। मैंने आई इन कलेक्शन, कलेक्शन क्या है, एक्स, एक्स पे आपका कलेक्शन है, मुझे प्रिंट करना है, प्रिंट करना है तो चलो मैंने यहाँ पे लिख दिया प्रिंट।
प्रिंट किसको करना है भाई? आई को। आई को एंडिंग किससे करना है? चलो, हमारा रिक्वायरमेंट ये है कि हमारा आउटपुट कुछ ऐसा आना चाहिए। रुको बताते हैं हमें क्या करना है। हमने कर लिया demo forty two, demo forty two dot P Y. हमारा रिजल्ट कुछ ऐसा आना चाहिए। बताओ क्या, क्या करना पड़ेगा। मैंने इंक्रीमेंटेड बाई थ्री कर दिया, मैंने इंक्रीमेंटेड बाई अभी टू ही किया। चलो समझना, बताना, बताओ, ये बताओ कि हमारा आउटपुट हमें स्टार्ट किससे, किससे होगा भाई? हमारा स्टार्ट होगा आउटपुट ट्वेंटी से। ट्वेंटी, हमें आउटपुट को कुछ ऐसा दिखाना है, ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी वन, फिर उसके बाद और सबके बीच में स्पेस देना है। आपको बताना है रिजल्ट क्या, कैसे प्रिंट करोगे। फिर उसके बाद ब्रैकेट में हमें प्रिंट करना है ट्वेंटी टू, फिर उसके बाद स्पेस देना है, फिर हमें ट्वेंटी थ्री, है ना, फिर हमें ट्वेंटी थ्री, ऐसे आउटपुट। लेकिन, लेकिन इंक्रीमेंटेड बाई टू भी तो करना है, ये हमें नहीं। ट्वेंटी के बाद क्या होना चाहिए? ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू के बाद क्या होना चाहिए? ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर के बाद क्या होना चाहिए? ट्वेंटी सिक्स। लेकिन आउटपुट कैसा आना चाहिए? ये ब्रैकेट में आना चाहिए और सब में एक एक टैब का स्पेस आना चाहिए। बताओ क्या लिखना पड़ेगा। हमारा रिक्वायरमेंट ये है कि मुझे आउटपुट कुछ ऐसा प्रिंट करना है, इसके एग्जांपल में यानी कि ट्वेंटी से स्टार्ट करना है, यानी कि इसका सीक्वेंस ऑफ नंबर कहाँ से कहाँ तक होगा? सीक्वेंस ऑफ नंबर यानी कि ट्वेंटी से स्टार्ट होगा और b माइनस वन, बी की वैल्यू क्या है? Forty, forty minus one, thirty nine, thirty nine के रेंज में टू से इंक्रीमेंटेड कहाँ तक होगा? थर्टी एट तक होगा। क्यों? थर्टी नाइन के रेंज में अगर बीस से स्टार्ट करोगे और टू से इंक्रीमेंट करोगे तो वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होगा? टू से थर्टी एट तक। लेकिन हमारा रिक्वायरमेंट ये है कि रिजल्ट ऐसा आना चाहिए। बताओ क्या करेंगे, बताइए भाई। हम्म, हमें आइटम्स को बीच में रखना है, हमें आइटम्स को बीच में रखना है, आइटम्स को बीच में रखना है, दो ब्रैकेट के बीच में रखना है। तो देखो करना क्या पड़ेगा। अभी आपका आइटम ऐसा प्रिंट हुआ, अभी आपका डेटा इस टाइप से प्रिंट हुआ, हमें क्या यूज करना पड़ेगा? यहाँ पे कॉलन अलग से भी बना सकते हो। मैंने प्रिंट कराया, देखो सारा एलिमेंट प्रिंट तो हो गया न्यू लाइन पे, सारा एलिमेंट प्रिंट तो हुआ लेकिन न्यू लाइन पे हमने लिखा Python demo forty two dot P Y. देखो ट्वेंटी से लेके थर्टी एट तक, ट्वेंटी से लेके थर्टी एट तक, लेकिन मुझे रिक्वायरमेंट क्या है कि आउटपुट कुछ ऐसा दिखाना है। तो इससे पहले बताओ कि हम इसको ब्रैकेट कॉन्केट कर लें इसके पहले, और मैंने ये स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग में आप वेरिएबल की वैल्यू को कॉन्केट करना चाहते हो तो क्या, क्या करना पड़ेगा? ये अभी आउटपुट आएगा कि नहीं आएगा बताओ, इसमें क्या प्रॉब्लम है? ये इधर एक स्ट्रिंग है और एक स्ट्रिंग ये इधर है, बताओ इसमें प्रॉब्लम क्या है, कोई बताएगा? हमारा ये स्ट्रिंग है और ये वेरिएबल है, ये स्ट्रिंग है, इसके बीच में कॉन्केटिनेशन सिंबल कौन सा यूज करना पड़ेगा? इसके बीच में कॉन्केटिनेशन सिंबल कौन सा यूज करना पड़ेगा बताओ भाई।
बोलो। कॉमा यूज़ करेंगे कि नहीं? हाँ। क्या यूज़ करेंगे? कॉमा न्यू लाइन के लिए तो एंड विथ स्लैश टी कर सकते हो। तो क्या करना पड़ेगा? इसके बीच में ये स्ट्रिंग है, इसके बीच में कॉमा और ये वेरिएबल में स्ट्रिंग को कॉन्केट करना है कॉमा, लेकिन अभी भी प्रॉब्लम एक है। क्या प्रॉब्लम है? पता है कि प्रिंट स्टेटमेंट का जो बाय डिफ़ॉल्ट एंडिंग होती है किससे हो, किससे होती है? स्लैश एन से। मैंने प्रिंट कराया, मैंने लिखा Python Python demo 42 dot P Y Python demo 42 dot P Y देखो अभी भी ये सब कुछ क्या हो रहा है? न्यू लाइन पे आ रहा है। मुझे यानी कि प्रिंट स्टेटमेंट का एंडिंग क्या है? बाय डिफ़ॉल्ट स्लैश एन है। यानी कि कॉमा यूज़ किया और एंडिंग इसकी किससे है? इसकी एंडिंग स्लैश एन से है, स्लैश एन से है। और देखो वैसे ही आउटपुट में कोई चेंज नहीं। मैंने लिखा Python Python demo 42 dot P Y अभी भी तो वैसे ही प्रिंट हो रहा है। मुझे क्या करना है? मुझे एंडिंग को चेंज करना है, न्यू लाइन से नहीं करना, मैं टैब की स्पेस से करना है, तो स्लैश टी कर लिया, लिखा Python demo 42 dot P Y तो इस टाइप का आपका रिज़ल्ट आया। क्लियर है? इस टाइप का रिज़ल्ट आया है। एक मिनट, ठीक, चलो तो ये क्लियर है आपको। ये आपने एक स्टेप देखा, ठीक है, एक स्टेप देखा। अब अब आपको एक और फॉर्म देखना है, इसका एक और फॉर्म देखना है, form number four. Form number four, यहाँ पे वैल्यू क्या हो रहा है? वैल्यू क्या हो रहा है? इंक्रीमेंट हो रहा है। हमें डिक्रीमेंट करना है। डिक्रीमेंट करना है तो क्या करोगे? डिक्रीमेंट करना है तो क्या करोगे? सिंपल, ये जे एस नोट्स है, मैं Python के नोट्स को लास्ट में ओपन कर लेता हूँ। फॉर्म फोर, फॉर्म फोर देखो हमने लिख दिया रेंज ऑफ, रेंज ऑफ हमने लिख दिया A comma B comma minus C, minus C. इसका मतलब ये है, है ना, इसका मतलब ये है रेंज, रेंज क्या है, यानी कि it generate, It generates sequence of number, sequence of number from from A to B minus one, A to B minus one decremented by, decremented by, decremented by क्या? C। क्लियर है? डिक्रीमेंटेड बाय सी। अब आपको ये पता है कि ये रेंज इससे अधिक होना चाहिए, ठीक है। मैंने यहाँ पे किया example, मैंने लिख दिया example, मैंने लिख दिया example, example मैंने कर दिया यहाँ पे range of, range of 20, या मैंने कर दिया 50, ठीक है। और कहाँ तक भाई, कहाँ तक मैंने कर दिया, चलो मैंने कर दिया 10, डिक्रीमेंटेड बाई मैंने कर दिया 3, डिक्रीमेंटेड बाई कर दिया 3। चलो इसका अरेंज करके प्रिंट करा के देख लेते हैं। कॉपी किया, नेक्स्ट पेज पे आते हैं और एक वेरिएबल बनाया, एक्स नाम का वेरिएबल बनाया और एरे क्रिएट, रेंज क्रिएट किया और डेमो 43.py, ठीक है, डेमो 43.py ये हमने बनाया, ठीक है, डेमो 43.py। अब मुझे क्या करना है, इसके एलिमेंट को प्रिंट करना है, इसके एलिमेंट को प्रिंट करना है तो फॉर लूप यूज करोगे, for I in collection x, ठीक है, फॉर आई इन एक्स और कॉलन, मुझे इंडेंट देना पड़ेगा, मैंने लिख दिया इंडेंट, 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 ठीक है, इंडेंट। हमें इसके सारे वैल्यू को मुझे स्टार से सेपरेट करना है, स्टार से सेपरेट करना है, तो मैंने यहाँ पे किसको प्रिंट करना पड़ेगा, आई, और एंडिंग किससे कर दिया, एंडिंग कर दिया स्टार से, डबल स्टार से, ठीक है। तो एंडिंग इसकी बाय डिफॉल्ट स्लैश एन थी, से थी, यानी स्टार्ट किससे होगा, स्टार्ट किससे होगा आपका 50 से, और डिक्रीमेंट कितने से होगा, 3 से, और कहाँ से कहाँ तक, यानी कि 50 से लेके 50 से लेके आपका हाँ 9 तक, ठीक है। तो ये आपका रेंज होगा। देखो मैंने लिखा Python, Python, Python demo 43.py, sorry colon लगाना पड़ेगा ना, यहाँ पे कॉलन यूज कर लो। क्या हुआ, रेंज ऑफ एक्स कर लिया, वेर, वेर यहाँ पे यूज कर लिया गलती से, JavaScript में वेर यूज करते हैं ना, यहाँ पे कहा तो यहाँ पे कर लिया Python, Python demo 43.py, देखो ठीक है। तो ये क्या होगा, ये क्या होगा कि यहाँ से यहाँ तक आपको रेंज, अच्छा यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे डिक्रीमेंट कर रहे हो ना तो प्लस होगा, सॉरी यहाँ पे क्या होगा, ये जेएस नोट्स Python नोट्स मैं लास्ट में ओपन कर लेता हूँ। Python नोट्स में लास्ट में ओपन कर लेता हूँ। हाँ यहाँ पे B plus one sorry B plus one ठीक है? बी बी प्लस वन तक करेगा, यानी कि स्टार्ट करेगा कहाँ तक, कहाँ से स्टार्ट करेगा? ए से, और कहाँ तक? बी प्लस वन तक डिक्रीमेंटेड बाई किससे? सी से, ठीक है? तो ये आपका रिज़ल्ट होगा। ओके, रन कराया। तो उसके अकॉर्डिंगली आप क्या कर लोगे? देखो, रन कराया, फिफ्टी से स्टार्ट हुआ और टेन है तो प्लस वन, वहाँ तक आपका डेटा ये आया, ठीक है? तो ये था आपका, ये था आपका range data type, range data type. अब मुझे देखना है फॉर लूप, ठीक है ना? ये रेंज डेटा टाइप, रेंज का दो फॉर्म हमने कल बताया था, रेंज डेटा टाइप होता क्या है, क्यों यूज़ करते हैं, वो आपने कल देखा था, उसी का दो example आपने अभी देखा। जिसको रेंज में कंफ्यूजन होगा कल वाला वीडियो देखना, फिर ये देखोगे अच्छे से क्लियर हो पाएगा आपको, ठीक है? इतने में कोई कंफ्यूजन है तो अब मुझे क्या करना है, अब मुझे यूज़ करना है, अब मुझे यूज़ करना है while loop, while loop use करना है। अभी देखो यहाँ पे फॉर लूप में क्या था कि फॉर लूप में आपने देखा था कि किसी कंडीशन फॉल्स होने तक किसी ग्रुप ऑफ़ स्टेटमेंट को इटरेट करना था, एग्जीक्यूट करना था, तो आपने फॉर लूप जैसे दूसरे लैंग्वेज में देखा था। लेकिन यहाँ पे फॉर लूप में क्या है, कल बताया था कि किसी कलेक्शन के हर एक आइटम के लिए, किसी कलेक्शन के एवरी यानी कि हर एक आइटम के लिए आप क्या करना चाहते हो, किसी ग्रुप ऑफ़ स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करना चाहते हो तो आपको यूज़ करना पड़ेगा क्या, आपको फॉर लूप यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे वो फॉर लूप नहीं है जो आपने अभी तक के पढ़ते आ रहे हो। यहाँ पे फॉर जैसे दूसरे लैंग्वेज में आपने पढ़ा है फॉर ईच लूप पढ़ोगे जावा में, सी साथ में, वैसे यहाँ पे फॉर लूप है। यहाँ पे कंडीशन के बेस पे आपको ग्रुप ऑफ़ स्टेटमेंट को इटरेट करने के लिए एक ही लूप है, वाइल लूप है ना, वाइल लूप, वाइल लिखा, वाइल लूप। वाइल लूप क्यों यूज़ करते हो? If we want to we want to execute a group of statement, a group of statement until until condition false, यानी कि किसी ग्रुप ऑफ़ स्टेटमेंट को कंडीशन के फॉल्स होने तक एग्जीक्यूट करना चाहते हो तो आपको यूज़ करना पड़ेगा क्या, वाइल लूप का। मैंने लिखा, क्या लिखा मैंने, मैंने लिखा if you if we want to execute a group of statement until condition false, then we have to then we have to use we we have to use while loop.
While loop. अब बात ये आती है कि इसमें कंडीशन के बेस पे इटरेट करना है, किसी ग्रुप ऑफ़ स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करना है और कब तक एग्जीक्यूट करना है, जब तक कि कंडीशन फॉल्स ना हो जाए, तब तक एग्जीक्यूट होता रहे। किसी ग्रुप ऑफ़ स्टेटमेंट को, अगर फॉर लूप था तो फॉर लूप में क्या था कि फॉर लूप यहाँ पे आपका कलेक्शन बेस काम करता था। आपको याद होगा कि आपने लिखा था यहाँ पे फॉर और वेरिएबल नेम इन कलेक्शन, जैसे हमारा कलेक्शन मान लो कि techpile है, यहाँ हमारा कलेक्शन है राम, तो मैंने इसमें क्या बताया था, और इसके अंदर स्टेटमेंट है, ये आपका स्टेटमेंट है, कल बताया था ना, ये स्टेटमेंट है। तो ये स्टेटमेंट आपको पता है, कल मैंने बताया था, मैं जूम मीट को ओपन कर लूँ एक बार, जूम मीट, अच्छा चलो, तो जूम सॉफ्टवेयर एक बार यहाँ पे ड्रा करके मैं आपको बताऊँ, एक मिनट। जैसे जैसे ये फॉर लूप में आपने देखा था, फॉर लूप में आपने देखा था कि ये स्टेटमेंट था, ये स्टेटमेंट था और ये कलेक्शन था, है ना, ये कलेक्शन था। तो हमने बताया था कि ये मान लो कलेक्शन है, तो ये स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट आपका क्या होगा, ये आपका एंट्री पॉइंट था, है ना, यहाँ से ये एंट्री पॉइंट था, ये कलेक्शन आपका यहाँ से एंट्री पॉइंट था ये, और ये ये वाला स्टेटमेंट आपका इस कलेक्शन के हर एक एलिमेंट के लिए एग्जीक्यूट होगा। पहले ये स्टेटमेंट किसके लिए एग्जीक्यूट होगा, इस एलिमेंट के लिए, फिर इस एलिमेंट के लिए, और फिर इस एलिमेंट के लिए। हर एक एलिमेंट के लिए किसी ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट को हर एक एलिमेंट के लिए एग्जीक्यूट करना चाहते हो किसी कलेक्शन के, ये कलेक्शन यहाँ पे कलेक्शन कुछ भी हो सकता है, मैंने बताया लिस्ट हो सकता है, टपल हो सकता है, सेट हो सकता है, डिक्शनरी होता है, ऐसे बहुत सारे डेटा टाइप आपको बताएँगे। अभी आपने स्ट्रिंग देखा है और रेंज देखा है, रेंज भी एक कलेक्शन है सीक्वेंस ऑफ नंबर का, तो यहाँ पे कलेक्शन कोई भी हो सकता है। तो मैंने बताया कि ये ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट, स्टेटमेंट इसके अंदर फॉर के अंदर का स्टेटमेंट कितने बार एग्जीक्यूट होगा, जितने इसके अंदर इस कलेक्शन में स्टेटमेंट है, या और जिसके लिए एग्जीक्यूट होगा तो वो एलिमेंट क्या आएगा, पहले एक्स में आएगा, एक्स में आएगा, फिर ये आपका ये प्रिंट हो जाएगा, ये आपका स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, यहाँ से यहाँ आओगे, ठीक है। फिर क्या होगा, फिर आपका ये चेक होगा यहाँ पे कि क्या एलिमेंट है कि नहीं, ये बचा हुआ है तो इसके लिए एग्जीक्यूट होगा। फिर ये एलिमेंट किसमें आएगा, एक्स में आएगा, फिर एक्स को, अगर एक्स को प्रिंट करना चाहते हो तो एक्स आपका प्रिंट हो जाएगा। फिर देखो चेक करेगा ये कि क्या इसमें अभी एलिमेंट बचे हुए हैं जिसके लिए हमारा लूप नहीं चला है, तो एक एलिमेंट और भी बचा हुआ है। फिर यहाँ से कहाँ जाओगे, यहाँ पे एक एलिमेंट और भी बचा हुआ है, तो फिर ये एलिमेंट किसमें आएगा, एक्स में आएगा, और एक्स को प्रिंट करा सकते हो।
अब देखेंगे, फिर देखेंगे कि क्या कलेक्शन में कोई एक ऐसा एलिमेंट है क्या जिसके लिए लूप नहीं चला है, ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, नहीं बचा है, तो फिर अब कहाँ से कहाँ चले जाओगे, अब यहाँ से यहाँ नहीं जाओगे, क्या हो जाएगा, यहाँ से लूप टर्मिनेट हो जाओगे। ये आपने देखा। लेकिन तो यहाँ पे कलेक्शन बेस काम करने के लिए देखा था, लेकिन वाइल लूप की मैं बात करूँ, मैं बात करूँ वाइल लूप की, तो वाइल लूप में क्या है कि वाइल लूप में हमने लिखा वाइल, इसका सिंटैक्स क्या है पहले ये देख लो। सिंपल अगर मैं सिंटैक्स की बात करूँ, मैंने कर लिया सिंटैक्स सिंपल क्या है, लिखोगे वाइल और कंडीशन, यहाँ पे क्या होगा वाइल कंडीशन, बस वाइल कंडीशन और इसके अंदर स्टेटमेंट। क्या ये, क्या जरूरी वैल्यू को अपडेट करना जरूरी है क्या, ये बताओ, ये ये सही है कि नहीं, इतना कंडीशन सही है कि नहीं, ये स्टेटमेंट सही है कि नहीं। जरूरी नहीं है कि वैल्यू को अपडेट करना, कंडीशन उसके हिसाब से चेक करना, ये भी, ये सिंटेक्स, बस यही सिंटेक्स है। आपको अब अलग अलग कंडीशंस लगाने हैं, वैल्यू को इटरेट करना है, वैल्यू को आपको अपग्रेड करना है, बढ़ाना है, तो आप कर सकते हो। सिंपल सिंटेक्स यही है। यानी कि मैंने बताया क्या, मैंने आपको वाइल लूप का सिंटेक्स ये बताया और वाइल लूप का डेफिनेशन क्या बताया कि किसी ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट को, किसी ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट को किसी कंडीशन के फॉल्स होने तक एग्जीक्यूट करना चाहते हो तो आप यूज करोगे क्या, ये वाइल लूप का। अभी कंडीशन फॉल्स का भी अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे अगर मैं इनफाइनाइट लूप की बात करूँ, मैं बात करूँ इनफाइनाइट लूप, इनफाइनाइट लूप, मैंने लिखा इनफाइनाइट लूप, वाइल लूप का यूज करके इनफाइनाइट लूप हमने यूज किया। चलो मुझे क्या करना है कि मैंने लिख दिया वाइल और यहाँ पे लिख दिया ट्रू कॉलन और यहाँ पे हमने प्रिंट कर दिया राम। बताओ ये कितने बार प्रिंट, वाइल लिख दिया और मैंने यहाँ पे लिख दिया प्रिंट ऑफ, मैंने लिख दिया राम। बताओगे, बताओगे ये स्टेटमेंट कितने बार एग्जीक्यूट होगा, बताइए भाई। ये इनफाइनाइट लूप है, बताओ ये स्टेटमेंट कितने बार एग्जीक्यूट होगा। पता है कि ये स्टेटमेंट, इस वाइल लूप का स्टेटमेंट, ये लूप कब टर्मिनेट होगा, जब कंडीशन फॉल्स होगा। ये कभी टर्मिनेट होगा क्या, बताओ, बताओ भाई, रिप्लाई करो। बार बार रिपीट होगा, क्यों? क्योंकि देखो हमें, हमने आपको डेफिनेशन क्या लिखवाया, हमने डेफिनेशन आपको लिखवाया, हमने आपको डेफिनेशन लिखवाया कि किसी ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट को, किसी ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट को किसी कंडीशन के बेस पे कंडीशन के फॉल्स होने तक एग्जीक्यूट करना चाहते हो तो आप वाइल लूप का यूज करोगे। तो हमारा ये देखो हमने यहीं पे ट्रू लिख दिया है, कभी ये फॉल्स होगा क्या?
हमने डायरेक्ट ट्रू लिख दिया, यहाँ पे कंडीशन लिखा ही नहीं, मैंने डायरेक्ट ट्रू लिख दिया। तो यहाँ पे जब वाइल में ट्रू ही है तो ये कभी फॉल्स होगा ही नहीं, जब फॉल्स नहीं होगा तो ये आपका स्टेटमेंट प्रिंट होता रहेगा। देखो अभी प्रिंट करा के मैं दिखाता हूँ, मैंने यहाँ पे ट्रू लिख दिया, देखो क्या है, ये ट्रू रिटर्न किया, प्रिंट होगा, ये प्रिंट होगा, फिर देखेगा, फिर यहाँ से यहाँ जाएगा, कंडीशन ट्रू है, यहाँ पे ट्रू ही लिखा है, फिर से प्रिंट हो जाएगा, फिर से वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, फिर यहाँ पे बैक जाएगा, यहाँ देखेगा क्या है, ट्रू है, ट्रू है तो फिर फिर से प्रिंट होगा। ये फॉल्स कभी होगा क्या? ये फॉल्स जब यहाँ पे ये ट्रू है, अगर इसको फॉल्स करोगे या आगे मान लो फॉल्स होता है, फॉल्स तो वैसे होगा ही नहीं, मैंने डायरेक्टली वैल्यू पास कर दिया है। अगर यहाँ पे फॉल्स होगा, अब फॉल्स कैसे होगा मैं आगे बता रहा हूँ, अगर फॉल्स होगा तब ये आपका लूप का स्टेटमेंट या एग्जीक्यूशन रुक जाएगा और लूप से टर्मिनेट हो जाओगे आप, ठीक है, लूप से टर्मिनेट हो जाओगे। जब तक ये ट्रू रहेगा, ये जब तक ट्रू रहेगा, जब तक ट्रू रहेगा तब तक ये स्टेटमेंट बार बार एग्जीक्यूट, जब तक ट्रू रहेगा बार बार ये इटरेट होता रहेगा, एग्जीक्यूट होता रहेगा। क्लियर है? तो अगर मैं बात करूं, चलो चलो प्रिंट करा के देखते हैं। मैंने लिख दिया वाइल ट्रू, वाइल ट्रू और न्यू लाइन पे आते हैं, न्यू पेज पे आते हैं, सेव कर लिया, मैंने लिख दिया demo, demo forty four dot P Y, demo forty four dot P Y. इसकी प्रिंट स्टेटमेंट की एंडिंग क्या, क्या किससे होती है बताओ? प्रिंट स्टेटमेंट की एंडिंग किससे होती है? स्लैश एन से, स्लैश एन से। तो क्या होगा, देखो राम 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 ऐसे प्रिंट हो रहा है। Python, Python demo thirty forty three forty four, demo forty four dot P Y. देखो ये प्रिंट हो रहा है, देखो ये कर्सर को देखो, देखो देखो, दिख रहा है कि नहीं? ये राम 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 ऐसे प्रिंट हो रहा है। मुझे क्या करना है? मुझे इनफाइनाइट लूप नहीं, मैं मुझे क्या करना है कि ending by default slash N से हो रहा है, मुझे क्या करना है कि एंडिंग इसका चेंज करना है। हमने कर दिया यहाँ पे एंड, एंड विद राम और श्याम लिख दिया, या हमने यहाँ पे इसकी एंडिंग कर दी एक ऐसे स्ट्रेट लाइन और स्पेस से। अब देखो अब ये लूप कितने बार चलेगा, कभी फॉल्स होगा ही नहीं, और जब फॉल्स नहीं होगा तो ये इनफाइनाइट टाइम तक चलता रहेगा। मैंने लिखा Python demo 44, Python demo 44 dot P Y, देखो प्रिंट हो रहा है, देखो इनफाइनाइट टाइम तक ये, क्योंकि कंडीशन कभी फॉल्स होगा ही नहीं, और ये प्रिंट हो रहा है। क्यों? हमने एंडिंग किससे किया है? स्ट्रेट लाइन से।
ठीक है, हमने कर दिया, हमने लिख दिया श्याम, ठीक है, श्याम कर दिया और स्टार कर दिया, थोड़ा सा सेपरेट करना है। तो अब क्या आएगा, देखो हमने लिखा Python, Python demo 44.py। देखो तो ऐसे कभी लूप टर्मिनेट होगा ही नहीं। यहाँ पे स्टॉप करने के लिए कंट्रोल सी प्रेस कर दो तो हो जाएगा, कंट्रोल सी प्रेस किया है, है ना। तो ऐसे आप इसको इनफाइनाइट लूप, लेकिन अब फॉल्स करना है मुझे, तो देखो अब दूसरा फॉर्म बताते हैं। यहाँ पे आते हैं भाई, नोट्स को मैं ओपन कर ले रहा हूँ यहाँ पे। चलो यहाँ पे आते हैं, ठीक है, Python प्रोग्रामिंग, इसको मैं बार बार मुझे ओपन करना पड़ रहा है, मैं इसको क्लोज करके लास्ट में ओपन कर ले रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे टैब ओपन है, बहुत सारे क्लासेस चलते हैं। तो, तो हम्म देखो वाइल लूप आपने ये देखा। अब मुझे क्या करना है कि चलो हमें वाइल लूप का यूज करके, वाइल लूप का यूज करके एक से लेके या जीरो से लेके टेन तक का नंबर प्रिंट करना है, वन से लेके या जीरो से लेके या टेन से लेके ट्वेंटी तक का नंबर प्रिंट करना है। इसके लिए मुझे वाइल लूप का यूज करना है। तो देखो क्या करना पड़ेगा, मैंने लिखा यहाँ पे, मैंने एक वेरिएबल बनाया, मैंने कर लिया आई इक्वल जीरो से स्टार्ट करना है तो जीरो कर लिया, आई इक्वल जीरो, और मैंने यहाँ पे कर लिया वाइल। वाइल मुझे कहाँ तक प्रिंट करना है, तो मैंने लिख दिया I, I is less than or equal to ten colon, और मैंने कर दिया किसको प्रिंट, मैंने कर दिया किसको प्रिंट, आई को। आप बताओगे, आप बताओगे कि क्या प्रिंट होगा, क्या, क्या प्रिंट होगा इसमें, जीरो प्रिंट होगा, जीरो प्रिंट होगा, जीरो जीरो प्रिंट होगा, या जीरो से लेके टेन तक नंबर प्रिंट होगा। आप बताओ, देखो एक बार देखो, समझो, फिर बताओ, फिर मैं बताता हूँ। इसका आउटपुट बताओ क्या प्रिंट होगा। हमने देखो, हमने आई की वैल्यू क्या है, जीरो, कंडीशन ट्रू हुआ, जीरो इज लेस देन, हम, हमने बताया कि ये स्टेटमेंट कब तक एग्जीक्यूट होगा, जब तक ट्रू होगा। ये टर्मिनेट कब होगा, ये अगर मैं एग्जांपल में छो, छोटे एग्जांपल से आपको बताता हूं जब तब आपको ज्यादा क्लियर होगा। मैंने फोर ही कर दिया। तो देखो इसको कहने का मतलब ये है कि हमने आपको अभी समझाया है, मैंने अभी बताया है कि पहला, पहला आपका इसका एंट्री पॉइंट क्या हो जाएगा, ये वैल्यू इनिशियलाइज होगा और उसके बाद ये आपका एंट्री पॉइंट हो जाएगा। मैंने लिखा एंट्री पॉइंट, ये एंट्री पॉइंट है है ना? उसके बाद क्या हुआ, यहाँ से क्या होगा, फिर आई के लिए, इसके लिए कंडीशन चेक होगा। ये कंडीशन चेक होगा, जब कंडीशन चेक होगा तो ये बताओ कि आई की वैल्यू क्या, zero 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 is less than or equal to four condition true है और ज़ीरो प्रिंट हो गया। यानी कि कंडीशन ट्रू होगा, आपको पता है कि ये ट्रू होगा, अगर ये ट्रू है तो ये आपका स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, ये ट्रू है तो ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा। अगर फॉल्स है, अगर फॉल्स है, मैंने लिख दिया यहाँ पे अगर फॉल्स है, अगर यहाँ पे फॉल्स है, फॉल्स है, यानी कि अगर यहाँ पे फॉल्स है, ये आपका क्या है, ट्रू है तो ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, अगर फॉल्स है तो लूप टर्मिनेट हो जाएगा। क्यों भाई? यानी कि ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा, अगर कंडीशन ट्रू है तो ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, यहाँ से यहाँ ये होगा, लेकिन फॉल्स है, फॉल्स है, यानी कि अगर ये ट्रू है तो ये और फॉल्स है तो क्या यहाँ पे लूप टर्मिनेट हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि ये बताओ आई की वैल्यू अपडेट कर रहे हो क्या? मैंने यहाँ पे क्या किया समझना, मैंने इसको हटाया। अभी क्या है, अभी के केस में बताओ कि आई की वैल्यू ज़ीरो, ज़ीरो के लिए कंडीशन चेक हुआ, zero is less than four, क्या हुआ, आई की वैल्यू प्रिंट। फिर फिर इसके बाद यहाँ पे कंडीशन चेक होगा, चेक होगा तो फिर से आई की वैल्यू क्या ही है, ज़ीरो ही तो है, फिर से प्रिंट होगा। फिर आई की वैल्यू क्या अपडेट कर रहे हो क्या, कभी कंडीशन फॉल्स होगा, हमेशा वैल्यू तो ज़ीरो ही है। यहाँ से क्या जाओगे, यहाँ से जाओगे यहाँ, फिर आई की वैल्यू ज़ीरो, ये ज़ीरो के लिए कंडीशन चेक होगा, फिर ज़ीरो के लिए कंडीशन चेक होगा, आई की वैल्यू बढ़ी नहीं रही, क्या प्रिंट करेगा ये बताओ भाई, क्या प्रिंट करेगा अब बता दो, अब आउटपुट बताओ क्या रिजल्ट आएगा, रिजल्ट क्या आएगा बताइए, रिप्लाई करिए। ज़ीरो से लेके फोर, ज़ीरो से लेके टेन, टेन क्यों आएगा, ज़ीरो आएगा ना, क्यों? अभी तो ज़ीरो ही आएगा क्योंकि ज़ीरो आई की वैल्यू अपडेट नहीं कर रहे हो। मैंने यहाँ पे रन कराया, मैंने यहाँ पे रन कराया, देखो Python demo, Python demo 44 था कि 45 था, 45 था। अच्छा यहाँ पे मैंने अभी इसी को इस पे यहाँ पे समझाया, इसको मैं कॉपी कर ले रहा हूँ। मैंने कॉपी किया, नेक्स्ट पेज पे आते हैं, पेस्ट किया, सेव किया और लिख लिया demo, demo 45.py, demo 45.py। चलो देखो क्या आउटपुट आएगा। मैंने एंडिंग चेंज करना है तो मैंने एंड कर लिया, end with, end with straight line. देखो लिखा Python, Python demo, Python demo 45.py। देखो इनफाइनाइट टाइम तक zero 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 print कर रहा है। क्यों भाई? क्योंकि कंडीशन तो कभी फॉल्स होगा ही नहीं, क्योंकि आपने वैल्यू को इनिशियलाइज किया है, वैल्यू को अपडेट, आई की वैल्यू अपडेट नहीं कर रहे हो। हमेशा आई की वैल्यू ज़ीरो, ज़ीरो के लिए कंडीशन हमेशा ट्रू रहेगा और हमेशा ज़ीरो ज़ीरो प्रिंट कर देगा। ज़ीरो के लिए हमेशा क्या रहेगा, जब इसकी वैल्यू हमेशा ज़ीरो ही रहेगी तो हमेशा कंडीशन ट्रू होगा, और जब कंडीशन ट्रू ट्रू होगा तो ये स्टेटमेंट प्रिंट होगा। कंडीशन ये प्रिंट कब नहीं होगा, जब कंडीशन फॉल्स होगा। तो क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, आई की वैल्यू को बढ़ाना पड़ेगा। तो आई की वैल्यू को अपडेट करना, ये बताओ कि मैं यहाँ पे कर दूँ सही है, मैंने यहाँ पे कर दिया आई प्लस प्लस, क्या सही है क्या? कितने लोग कह रहे हैं कि सही है? मैंने यहाँ पे लिखा आई प्लस प्लस, मैंने आई की वैल्यू, आप तो समझ रहे होगे कि ये सही है, मैंने लिख दिया आई प्लस प्लस, यानी कि आई की वैल्यू देखो अभी के लिए आप समझोगे तो देखो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या, एक प्रॉब्लम है, अभी देखना मैं समझाता हूँ। मैंने यहाँ पे आई की वैल्यू इतने के लिए देखो, इतने के लिए देखो, आई प्लस प्लस का मतलब क्या होता है कि वैल्यू जो भी पुरानी होगी उसकी वैल्यू एक से इंक्रीमेंट हो जाएगी। तो लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान होगा कि इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर तो होता ही नहीं है, लेकिन हमें इंक्रीमेंट करना है तो आप बताओगे, मैंने बताया था असाइनमेंट ऑपरेटर, यानी कि किसी भी वेरिएबल की वैल्यू वन से अपडेट करना है, अपग्रेड करना है, तो क्या क्या कर लोगे आप, प्लस इक्वल का यूज कर सकते हो, प्लस इक्वल वन कर सकते हो। असाइनमेंट ऑपरेटर बताया था, पढ़ सकते हो वहाँ से जाके जिसको कंफ्यूजन है। अभी के लिए देखो क्या है कि अभी आई प्लस प्लस यहाँ पे नहीं यूज करेंगे, लेकिन इसको और क्या लिख सकते हो, यहाँ पे इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर नहीं होता है, तो इसको और क्या कर सकते हो, यानी कि आई की वैल्यू जो भी होता है उसमें प्लस प्लस का मतलब ये है कि आपका एक वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी, वो वैल्यू वन से इंक्रीमेंट हो जाएगी। लेकिन इसको हम, हम और क्या लिख सकते हैं, इसको हम और क्या लिख सकते हैं, अगर मुझे आपको असाइनमेंट ऑपरेटर में यूज करना है तो आपको बताया था प्लस इक्वल, बताया था, याद है, प्लस इक्वल वन कर सकते हैं कि नहीं। इसी को अगर Python की मैं बात करूँ तो क्या लिख सकते हो, यहाँ पे आपको पता है कि इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर तो होता ही नहीं है, तो इसको क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो आई आई प्लस इक्वल वन लिख सकते हो ना। इसका मतलब ये असाइनमेंट ऑपरेटर में बताया था आपको, ध्यान है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि i plus one plus equal one का मतलब क्या है कि i i i equal i plus one, i equal i plus one, यानी कि आई की वैल्यू जो भी होगी, आई की वैल्यू जो भी होगी उसमें, आई की वैल्यू जो भी होगी उसमें एक जो, जोड़ के ऐड करके मान लो कि आई की वैल्यू जीरो है, आई की वैल्यू वन है मान लो, वन प्लस वन वन प्लस वन यानी कि इक्वल क्या हो जाएगा टू, यानी कि आई की वैल्यू टू हो गया। बात तो वही है, आपकी मान लो कि आई की वैल्यू टू हो गई है, आई की वैल्यू मान लो टू हो गई है, टू है तो टू यानी कि आई की वैल्यू टू है मान लो, और प्लस वन, आई की वैल्यू क्या, यानी कि आई की वैल्यू टू और प्लस वन तो क्या हो जाएगा थ्री। तो बात तो वही है ना, तो ये आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो। चलो मैंने लिख दिया, मैंने इसको लिख दिया, मैंने इसको हटाया, इसको हटाया, यानी कि यहाँ पे अभी देखोगे तो अभी रन कराएँगे तो इसके केस में प्रॉब्लम आएगा, क्योंकि यहाँ पे इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर नहीं होता है। इसको क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो या तो i equal i plus one, one से बढ़ा दो, या तो इसको और क्या लिख सकते हो, i plus equal one, i plus equal one, बात एक ही है। तो देखो अब इसके लिए कंडीशन ये चेक करो, इसके लिए अब ये कोड आपका एग्जीक्यूट कैसे होगा। पहले आपका एंट्री पॉइंट यहाँ पे आप आए, एंट्री पॉइंट पे आए, आई की वैल्यू जीरो, जीरो के लिए कंडीशन चेक हुआ, जीरो के लिए कंडीशन चेक हुआ, zero is less than or equal to four, condition true है तो क्या हो जाएगा, ये आपका स्टेटमेंट प्रिंट हो जाएगा। फिर आप यहाँ से उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, उसकी वैल्यू आई की वैल्यू एक, एक बढ़ जाएगी, एक, एक बढ़ जाएगी, यानी कि पुरानी वैल्यू जीरो थी, जीरो प्लस वन क्या हो गया, वन हो गया। वन के लिए फिर से यहाँ पे आओगे कंडीशन चेक होगा, है ना, फिर से यहाँ पे आओगे कंडीशन चेक होगा, one is less than or equal to four, condition अभी भी ट्रू है, फिर से आपका ये स्टेटमेंट प्रिंट हो जाएगा। फिर थ्री के लिए कंडीशन चेक होगा, ऐसे ही फोर के लिए कंडीशन चेक होगा, ऐसे वैल्यू बढ़ती जाएगी, और फोर के लिए कंडीशन चेक होगा तो फोर के लिए भी अभी क्या है, ये वैल्यू ट्रू है, यानी कि ये कंडीशन ट्रू है, यानी कि four equal four is less than or equal to four, less than तो नहीं है लेकिन इक्वल है, तो कंडीशन अभी भी ट्रू है, अभी भी ये स्टेटमेंट प्रिंट हो जाएगा, है ना। फिर उसके बाद आई की वैल्यू फाइव हो गई, फाइव के लिए क्या हुआ, कंडीशन चेक हुआ, five is less than or equal to, equal to four, condition false, तो क्या हो जाएगा, लूप टर्मिनेट होके यहाँ पे आ जाओगे। क्यों भाई बताओ, ये प्रोसेस आपका है। मैंने तो क्या देखो इतने पे हमने प्लस प्लस किया है, देखो प्रॉब्लम क्या है, मैंने प्लस प्लस यूज किया है और रन कराते हैं। मैंने लिखा Python, हमने लिखा Python, Python demo forty five dot P Y. देखो प्रॉब्लम आया कि नहीं, है ना। तो प्रॉब्लम आया कि प्लस प्लस यहाँ पे देखो एरर दिखा रहा है, है ना, तो एरर दिखा रहा है तो क्या करना पड़ेगा, मैंने बताया कि यहाँ पे प्री इंक्रीमेंट और pre decrement, post increment, post decrement operator है ही नहीं, तो क्या करोगे, प्लस आई प्लस इक्वल कर सकते हो वन, या I equal I plus one कर सकते हो, जैसा आपको सुटेबल लगे, जैसा समझ आए। तो देखो मैंने यहाँ पे किया, अब मुझे बताओगे कि मैंने यहाँ पे प्रिंट कर दिया, यहाँ पे प्रिंट कर दिया, आपको आउटपुट बताना है, मैंने प्रिंट कर दिया।
इक्वल, इक्वल को हमने टेन टाइम प्रिंट किया, टेन टाइम प्रिंट किया या ट्वेंटी टाइम प्रिंट किया, ट्वेंटी टाइम प्रिंट किया और नीचे इसके प्रिंट कर देना है out of out of while loop. बताओ क्या आएगा आउटपुट। मुझे एंडिंग चेंज करना है, एंडिंग चेंज कर दिया है। आउटपुट बताओगे क्या आएगा? मैंने यहाँ पे देखो इंडेंट का आपको इशू है, आप कर लो इसको, इंडेंटेशन लेवल सही कर लिया करो एंटर करके। देखो इसके लिए क्या आउटपुट आएगा, देखो क्या होगा। आई की वैल्यू जीरो, आई की वैल्यू जीरो, जीरो के लिए कंडीशन चेक होगा, जीरो प्रिंट हो जाएगा, उसके बाद दो स्ट्रेट लाइन, ठीक है। अभी ये लूप टर्मिनेट नहीं होगा। फिर आई की वैल्यू यानी कि जीरो थी, zero plus one, zero plus one क्या हो जाएगा वन, वन के लिए कंडीशन चेक होगा, क्या हो जाएगा one is less than or equal to four, condition अभी भी ट्रू है, अभी भी प्रिंट हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या दो स्ट्रेट लाइन, फिर आई की वैल्यू वन से हो जाएगी टू, टू के लिए कंडीशन चेक होगा, टू के लिए भी कंडीशन सही है, ये प्रिंट हो जाएगा स्ट्रेट लाइन। फिर थ्री हो जाएगा, थ्री के लिए कंडीशन चेक होगा और प्रिंट हो जाएगा। फिर फोर होगा, फोर के लिए कंडीशन यानी कि फोर हो जाएगा, आई की वैल्यू फोर के लिए कंडीशन चेक होगा और फिर से प्रिंट कर देगा फोर। फिर फाइव, आई की वैल्यू फाइव, आई की वैल्यू फाइव और फाइव के लिए कंडीशन फॉल्स हो गया, तो आप यहाँ से सीधे कहाँ आओगे, यहाँ पे, और यानी कि सारे नंबर जीरो से लेके फोर तक नंबर प्रिंट होने के बाद आपका ये आ जाएगा ट्वेंटी टाइम स्टार और उसके बाद ट्वेंटी टाइम इक्वल और उसके बाद आउट ऑफ वाइल लूप, ठीक है, आउट ऑफ वाइल लूप। तो ये ऐसे आप वाइल लूप का यूज कर सकते हो। हमने लिखा Python demo forty five dot P Y और ये आपका देखो आया है ना। हमें लाइन को ब्रेक करना है, यहाँ पे हम क्या यूज कर सकते हैं, यहाँ पे यूज करते कर सकते हैं स्लैश एन, या तो इसका एंडिंग चेंज कर लो या तो इसका एंडिंग इसके बाद चेंज कर सकते हो, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ऐसे आप स्टेटमेंट को प्रिंट कर सकते हो, क्लियर है। देखो तो सारा एलिमेंट आपका प्रिंट हुआ। मैंने लिखा Python Python demo forty five dot P Y, देखो zero one two three four, तो इस टाइप से आपका एलिमेंट आया है, ठीक है ना। चलो भाई ठीक, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, ओके ठीक, समझ आया वाइल लूप? बताओ भाई, वाइल लूप क्लियर है, समझ आया सबको? While loop, infinite loop, while में इनफाइनाइट लूप आपने देखा और ये देखा, ठीक है ना। चलो फिर, हाँ मे बी कल आपका क्लास बंद रहेगा, हो सकता है, क्योंकि मुझे कल एक सेशन में जाना है, तो पहले ही थोड़ा जाना पड़ेगा इवनिंग में, तो हो सकता है कि क्लास आपका कल बंद करना पड़े मुझे, ठीक है, ओके ना। बताओ भाई।
बोलो भाई, कल की क्लास लगभग सिक्सटी परसेंट चांसेस हैं कि बंद रहेंगे। ओके, बताओ, रिप्लाई करो, ठीक है ना? क्योंकि कल मुझे थोड़ा बाहर जाना है इनविटेशन में। चलो ठीक है, ठीक है, ओके भाई, फिर आज की क्लास के लिए thank you, bye bye, take care.